हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel medicine मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाए, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, पेश करने जा रहा हूं डाइसाइक्लोमाइन एंड Paracetamol टैबलेट के बारे में। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों, यह टैबलेट आपको दो कंपोजिशन में उपलब्ध मिल जाएंगे, जिनमें आपको डाइसाइक्लोमाइन 20 एम जी और Paracetamol 325 एम जी और एक टैबलेट जिनमें आपको डाइसाइक्लोमाइन 20 एम जी और Paracetamol 500 एम जी के कंपोजिशन में उपलब्ध मिल जाते हैं। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम के बारे में, जिनमें आपको Colimex tablet, Baralgan new tablet, Trigan D tablet, Cyclop tablet, Cyclopam tablet और डोलो स्पास नाम से किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाता है। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं इसके रेट के बारे में। तो दोस्तों, यह टैबलेट आपको अट्ठारह रुपये से लगाकर पचास रुपये प्रति दस टैबलेट के हिसाब से मिल जाते हैं। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं इसके सावधानी के बारे में। इस टैबलेट का सेवन किसी भी व्यक्ति के एज और वेट के हिसाब से ही दिया जाना चाहिए। चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के यूज के बारे में। इस टैबलेट का प्रयोग एब्डोमिनल की समस्या हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। स्टोमक पेन हो रहा हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। पेट में ऐंठन या मरोड़ हो रहा हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। बुखार आ रहा हो उसको ठीक करने के लिए इस टैबलेट का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। महिलाओं के पेड़ू में दर्द हो उसको ठीक करने के लिए इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। महिलाओं में पीरियड के दौरान होने वाले दर्द को ठीक किया जाता है।
मांसपेशियों में दर्द हो या आंतों में सूजन हो या आंतों में दर्द हो, उसको ठीक करने के लिए इस टैबलेट का प्रयोग किया जाता है। माइग्रेन की समस्या हो, उसमें इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। पेट दर्द से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस टैबलेट का प्रयोग किया जाता है। चलिए जान लेते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। सामान सामान्यतः देखा गया है कि इस टैबलेट का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं मिलता है। अगर कुछ साइड इफ़ेक्ट सामान्य दिखाई देते हैं जिनमें आपको उल्टी या मतली हो सकता है, दस्त लगने लगता है, शरीर पर लाल चकत्ते निकल सकते हैं, थकान महसूस होने लगता है, नींद लगने लगता है, चक्कर आ सकता है इत्यादि की समस्याएं दिखाई दे तो इस टैबलेट का सेवन करना बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस टैबलेट का प्रयोग कौन-कौन से व्यक्ति नहीं कर सकते। लीवर रोगी हो उस व्यक्ति को इस टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। पेट में रोग की समस्या हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग नहीं करना चाहिए। शराब पीने वाला हो उस व्यक्ति को इस टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। ब्लड प्रेशर की समस्या हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग नहीं किया जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।